बहुत कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है कि मैम मास्टरबेट करने की या सेक्स करने की सही उम्र क्या है? अभी रिसेंटली मुझे क्वेश्चन मिला गया कि क्या मैं 12 या 13 साल में मास्टरबेशन कर सकता हूँ या मैं किसी ऐसी के लड़की के साथ सेक्स परफॉर्म कर सकता हूँ जो कि 14 साल की है? आज उन सभी क्वेश्चंस के आंसर को मैं यहाँ देने वाली हूँ। नमस्कार, मैं हूँ Dr. Neha Mehta, मैं एक सेक्स काउंसलर हूँ और पिछले काफ़ी सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। अपनी हर वीडियो के माध्यम से सेक्स से जुड़ी सही जानकारी आप तक देने की कोशिश है। और आज एक बहुत ही उभरता हुआ क्वेश्चन है कि किस कौन सी ऐसी उम्र है जब आपकी बॉडी प्रिपेयर हो जाती है और आप रेडी हो और आपको नुकसान भी ना हो। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, वीडियो को ज़रूर अंत तक देखें, ज़रूर अपने आसपास लोगों के साथ शेयर करें ताकि हम इस भ्रांतियों को तोड़ पाएँ। तो चलिए मैं बात कर रही थी सही उम्र क्या है सेक्स या मास्टरबेट करने की। यहाँ ध्यान से समझिए कि एक टाइम था जब आप जो प्यूबर्टी आती थी या जिसे हम बोलते थे जवानी आ रही है, वो एज आती थी फीमेल में कुछ कंपैरेटिवली 14 से 15 साल और मेल्स में अगर मैं बात करूँ तो ये आती थी कुछ मे बी 15 से 16 साल में। फीमेल्स की एज थोड़ी कम रहती है जब उन्हें मेंस्ट्रुअल साइकिल या प्यूबर्टी शुरू होती है या हम कह सकते हैं भाई माहवारी शुरू होती है। लेकिन मेल्स के अंदर ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड रहता है, साथ में थोड़ा सा समय और लगता है जब उनके थोड़े से बाल आने शुरू हो जाते हैं या फिर हम बोल सकते हैं भाई पेनिस का साइज़ बढ़ना शुरू हो जाता है या आवाज़ भारी होनी शुरू हो जाती है, तो वो एक सही एज है जब आपकी बॉडी परिपक्व हो गई है। अगर उस एज में आप मास्टरबेट करना या सेक्स के बारे में जानना या वीडियोस को देखना शुरू करेंगे तो उसमें कोई भी नुकसान नहीं है। लेकिन अगर ये सारी चीज़ें समय से पहले इंट्रोड्यूस कर दी जाती हैं या फिर दिखा दी जाती हैं तो बहुत बार हॉर्मोन्स बहुत जल्दी प्रोड्यूस होने शुरू हो जाते हैं और आप बहुत जल्दी प्यूबर्टी की एज में शिफ्ट हो जाते हैं। आजकल के टाइम पे ये एज शिफ्ट होकर कुछ 9 से 10 साल हो गई है, क्योंकि आजकल बच्चों को सोशल मीडिया के माध्यम से या बहुत और तरीकों से बहुत आसानी से इस तरह की इन्फॉर्मेशन को वो ले सकते हैं। तो अगर हम आज के टाइम पे बात करें या आप आज पूछें Dr. Neha Mehta क्या सही एज होनी चाहिए, तो मैं ज़रूर प्रेफर करूँगी कि 12 साल से ऊपर का बच्चा अगर मास्टरबेट करता हुआ पकड़ा भी गया है या फीमेल कहीं ना कहीं आपको ऐसी वीडियोस देखती हुई या मास्टरबेट करती हुई पकड़ी गई है, तो अभी के टाइम पे हम इसको नॉर्मल कैटेगरी में डाल सकते हैं और इसके लिए हम बॉडी के नुकसान की बहुत ज़्यादा चिंता नहीं कर सकते। कोशिश क्या होनी चाहिए कि आप उनको सही ज्ञान दे पाएँ, सेक्स एडुकेट कर पाएँ कि ये कितना सही और कितना गलत है। आपको उन्हें बताना है कि करने के बाद ज़रूर प्लेजर आता है, लेकिन ये आपको अपने पार्टनर के परफॉर्मेंस के लिए रखना चाहिए। मोरओवर अभी आप उस फेज़ में नहीं हो, अभी आपका टाइम पढ़ने का है, करियर की तरफ लगाने का है, तो हो सकता है सही डायरेक्शन उनको इन प्लेजर से कन्वर्ट होकर और दूसरे प्लेजर और लाइफ में कुछ अचीव करने के प्लेजर की तरफ ले जाए।
अब बात करूँगी कि सेक्स करने की सही उम्र क्या है। देखिए, अगर आपको लगता है कि कोई फीमेल पार्टनर मुझे 14 से 15 साल की मिली है और वो इंटरेस्टेड है और हम करना चाहते हैं, तो मैं प्रेफर करूँगी कि कोई भी फीमेल जो कि 14 से 15 साल से ऊपर की है वो सेक्स में इन्वॉल्व हो सकती है और लड़के भी मे बी समवेयर 15 साल से ऊपर सेक्स में इन्वॉल्व हो सकते हैं। लेकिन कोशिश ये करें कि अपनी बॉडी को पहले इतना डेवलप होने दें, बॉडी के साथ साथ अपनी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप होने दें, क्योंकि इस उम्र में होने वाले हर तरीके के सेक्सुअल रिलेशनशिप फेक, इन्फैचुएशन और आपका साथ ना देने वाले हैं। तो अगर आप इमोशनली कनेक्ट होके किसी से 14-15 साल में सेक्स कर रहे हैं तो अभी आपकी समझदारी नहीं बनी है और वो गलत है। सिर्फ सेक्स के माध्यम से देखा जाए तो भी गलत है, क्योंकि प्रॉस्टिट्यूट 12 से 15 साल तक की भी काम कर रही हैं। तो अगर मैं बात करूं सिर्फ सेक्स के माध्यम से तो हो सकता है मैं बोल दूं ओके, बट अगर आप अपने लाइफ पार्टनर के माध्यम से 13, 14, 15 साल में सेक्स कर रहे हैं तो अभी रुकिए, मे बी वेट करिए, समझिए कि ये चीज़ें बाद में मुझे नुकसान कर सकती हैं, इमोशनली मेरे को तोड़ सकती हैं और मे बी कुछ भी गलत हो गया तो कल को मेरी फर्टिलिटी या बच्चा होने की कैपेबिलिटी तक भी नुकसान जा सकता है, क्योंकि रेगुलर टैबलेट्स को कंज्यूम करना या 24 आवर्स पिल लेना आपका नुकसान कर सकता है। तो समझिए कि एक सही उम्र दिमागी तौर से और शारीरिक तौर से दोनों तरीके से जब आप रेडी हों तभी इन्वॉल्व हों, क्योंकि इस उम्र में लगे हुए झटके या धोखे आपको बहुत बुरी तरह तोड़ते हैं और मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स को कॉज करते हैं। तो आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके डाउट्स को क्लियर कर पाई है, स्पेशली वो लोग जो ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सही उम्र क्या है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, बहुत सारे और ऐसा कंटेंट आता रहेगा। और अगर आप ये इंग्लिश में सुनना चाहते हैं मेरे सारे वीडियोज़ को तो अभी सब्सक्राइब करें Dr. Neha Mehta इंग्लिश। बने रहे, जुड़े रहें। पर्सनलाइज कंसल्टेशन के लिए W W W dot Dr Neha Mehta dot com.